आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे भारत का वो कौन सा राज्य है जहां पर मुसलमानों की आबादी सबसे कम है। यानी ये बात करेंगे भारत का ऐसा कौन सा स्टेट है जहां पर मुसलमान जो है सबसे कम रहते हैं, हम इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों आपको जैसे कि जानते हैं और मैं आपको बता भी देता हूं कि मैं आपके लिए इस तरीके की ही वीडियो लेकर आता रहता हूं, तो मेरी आप अगर वीडियो देखते हैं तो वीडियो को प्लीज़ ज़रूर लाइक कर दिया करिए। अगर अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर दबा दिया करिएगा, ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊँगा दोस्तों आपको पता चल जाएगा। और आपको वीडियो के बारे में क्या प्रतिक्रिया लगती है और साथ के साथ आप और कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे मैसेज लिख दिया करिए कमेंट बॉक्स में कि हमें इस तरीके की वीडियो लाइए, हम ये वीडियो देखना चाहते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि भारत का वो कौन सा राज्य है जहां पर सबसे कम मुसलमान रहते हैं। तो दोस्तों वो निकलकर आता है लक्षद्वीप। ये राज्य नहीं है दोस्तों, ये एक यूनियन टेरिटरी है। जैसे कि दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है, जम्मू एंड कश्मीर को भी अब यूनियन टेरिटरी बना दिया है, लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बना दिया है, वैसे ही दोस्तों लक्षद्वीप है एक यूनियन टेरिटरी जहां पर सबसे कम मुसलमान रहते हैं भारत के अंदर दोस्तों। वहीं दोस्तों लक्षद्वीप की अगर हम बात करें कि कितने मुसलमान रहते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको यह बताऊंगा कि लक्षद्वीप में टोटल पॉपुलेशन आखिर कितनी है। तो टोटल पॉपुलेशन दोस्तों बहुत ही ज्यादा कम है और वो पॉपुलेशन आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। दोस्तों ये स्टेट ईयर वाइज लिख रहा है, 2017 में इतनी थी, 2018 में इतनी थी, 2019 में इतनी थी। वहीं दोस्तों हम बात करेंगे 2020 की, तो 2020 में निकल कर आ रहा है कि पैंसठ हजार नौ सौ अट्ठानवे यानी पूरे के पूरे छियासठ हजार लोग टोटल लोग लक्षद्वीप के अंदर रहते हैं दोस्तों। वहीं दोस्तों अब हम बात करेंगे इसमें से कितने मुसलमान रहते हैं लक्षद्वीप के अंदर। तो दोस्तों आपको स्क्रीन पर देख रहा होगा, परसेंटेज के हिसाब से आपको दिख रहा होगा, हिंदू 2.77%, मुस्लिम 96.58%, क्रिश्चियन 0.49%, सिख 0.01%, बुद्धिस्ट 0.0%, जैन 0.02%, अदर 0.01% और नॉट अवेलेबल 01% लोग रहते हैं। यानी सबसे ज्यादा जो रहते हैं लक, टोटल पॉपुलेशन में लक्षद्वीप में, उसमें मुसलमान रहते हैं। वो मुसलमान लगभग साठ हजार मुसलमान लगभग लक्षद्वीप के अंदर रहते हैं। और दोस्तों लक्षद्वीप जो है वो एक यूनियन टेरिटरी है और यानी इंडिया के अंदर सबसे कम जो मुसलमान रहते हैं वो लक्षद्वीप के अंदर रहते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों आपकी क्या प्रतिक्रिया है इसको लेकर आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इस वीडियो को ज्यादा से शेयर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊंगा तो आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही।